जय श्री हरि विष्णु Spiritual Gyan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। इस Video में हम जानेंगे शकुन शास्त्र के अनुसार कौन से पक्षियों का दिखना होता है शुभ। शुरू करते हैं Video. सबसे पहला पक्षी है उल्लू। अगर आपने घर के आसपास उल्लू को देखा है तो इसका अर्थ है कि आपके यहाँ माँ लक्ष्मी का आगमन होने वाला है। उल्लू देवी लक्ष्मी का वाहन होता है। दूसरा पक्षी है नीलकंठ। नीलकंठ का दिखना काफी शुभ माना जाता है। नीलकंठ संपत्ति, सफलता और वाहन प्राप्ति का संकेत देता है। तीसरा पक्षी है तोते का जोड़ा। तोते का जोड़ा देखने से वैवाहिक जीवन में प्यार बढ़ता है। वहीं घर की मुडेर या छत पर तोता दिखा है तो इसका मतलब है कि आपके घर में कोई शुभ कार्य होने वाला है। चौथा पक्षी है कौवा। घर की मुडेर अथवा छत पर कौवा का दिखना या बोलने का मतलब होता है कि आपके घर कोई धनवान व्यक्ति आ सकता है। यह मान प्रतिष्ठा और धन लाभ देने का भी संकेत देता है। पांचवा पक्षी है चिड़िया। घर में कहीं चिड़िया घोंसला बनाकर रहने लगे तो समझिए आपको खुशियों की सौगात मिलने वाली है। चिड़िया का आसपास रहना अच्छा माना जाता है। Video अगर आपको मेरी अच्छी लगी है तो मेरी Video को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। इसी तरह की और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट बॉक्स में जय श्री हरि लिखना मत भूलिए।